आमादमी पार्टी के संदीब कुमार और कप्पिल मिश्रा को दल बतलू कानून के आरोप के तहट दिली विधानसबा अध्यक्स राम निवास गोयल ने आमादमी पार्टी के विधायक अनरिज वाजपी और देविन सहर रावत के खिलाफ सुनवाई प्रिक्रियाशू करने क के बास सुमबार को दो और बागी विधायकों कप्पिल मिश्रा और संदीब कुमार को नोटिस जारी कर दिया है नोटिस में कहा गया है कि विधायकों ने कानून का उलंगन किया है क्यो ना इनकी सदिस्ता रद कर दी जाए इनसे 9 जुलाई तक जवाब देने को कहा गया है दोनों विधायक पूरु में केजरीवल सरकार में मंत्री रहे हैं, कपिल मिश्रा करावल नगर से विधायक हैं, जबकि संदीब कुमार सुल्तान पूरी माजरा से विधायक हैं, इनके खिलाफ आम आदमी पार्टी मुख्य प्रवक्ता विधायक सौरभ भारदुआज ने पा पार्टी की नीती के खिलाफ जाकर लोकसवा चुनाम में प्रथानमंती नहेंदर मोदी जिताने के लिए भाजपा के समर्त में अभियान चला चुके हैं, हमारी पार्टी के मुखिय अर्विंद केजरीवाल के खिलाफ केजरीवाल बगाओ दिल्ली बचाओ अभियान चला स्कूलों में मैनेजमेंट कमेटी को लेकर भाजपा दोवारा उप्राजय पाल को दिये गए शिकायती पत्र में भी कपिल मिश्रा ने दस्तकत किये हैं वहीं विधायक संदीब कुमार भी बसपा के मंचों पर जा चुके हैं भारत वाज का कहना है कि दूसरे दल के मंच पर ज अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले